तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा मेरे गुरु, मेरे प्यारे गुरु मिस्टर Deepak Jagrut sir, जिन्होंने आज एक बहुत मेहनत से जो मुझे आज मैं कहता हूँ कि एक सेटिस्फैक्शन लगता है मुझे कि आज जो भी मैं हूँ, आज मेरी 200 लोगों की टीम है मेरी बिजनेस में, उनके साथ किस तरीके से रिलेशन मैनेजमेंट मैं रख पाता हूँ, उसके साथ उनकी किस तरीके से मैनेजमेंट उन सब की करता हूँ, इसी के साथ साथ how to handle difficult people, उसमें से डिफ़िकल्ट पीपल किस तरीके से हैंडल कर सकता हूँ, उनके साथ किस तरीके से रिलेशन मैनेजमेंट करनी चाहिए, ये सारी स्किल मुझे उन्होंने सिखाई है। And he is a one of the most best motivational speaker जिन लोगों को मैंने सुना है उनमें से। Deepak Jagrut sir के बारे में अगर बताना चाहूँ तो दोस्त बी पॉजिटिव ट्रेनिंग सेंटर के संस्थापक है और वो एक ऐसा ट्रेनिंग सेंटर है, वो लीडर्स बनाने की फैक्ट्री है। B positive training centre leaders बनाने की फैक्ट्री है। और मिस्टर Deepak Jagrut sir को अगर मैं कहना चाहूंगा तो he is not a king, he is not a king, he is a king maker of this factory. और आज बहुत सारे किंग वहां में वहां से निकल रहे हैं और ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ रहे हैं। आज मेरी कंपनी में मैं हूँ, आरसीएम कंपनी में मैं हूँ और मेरी टीम जो है यहाँ पे महाराष्ट्र की सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग टीम है। तो उसका रीज़न भी अगर कोई है तो मिस्टर Deepak Jagrut sir है, जिन्होंने इस तरीके से तैयार कर दिया कि अगर हम किसी भी कहीं पे भी अगर कहा जाता है कि बी पॉजिटिव एकेडमी के स्टूडेंट को कहीं पे भी फेंका जाए ना तो खन करके आवाज़ करता है, सिक्के जैसी आवाज़ करता है। तो इसके पीछे अगर किसी का हाथ हो तो मिस्टर दीपक जागरूक जी का है। उनके लिए मैं कुछ यही कहना चाहता हूँ कि ऐसे मेंटर मुझे मिले तो मैं भगवान का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहता हूँ, क्योंकि दोस्तों इस ज़िंदगी में सब कुछ मिल सकता है लेकिन एक गुरु मिलना बहुत बड़ी चीज़ होती है। गुरु का क्या महत्व है, एक छोटे से उदाहरण से बताना चाहूँगा कि अगर आप बाजार से कारतूस लेकर आए और उसे अपने हाथों से पूरी शक्ति लगाकर दीवार पे मारे तो वो कारतूस दीवार पर कुछ चिन्ह जरूर करेगा, परंतु वो कारतूस अपनी पूरी शक्ति के साथ प्रकट नहीं होगा। और वही कारतूस अगर आप बंदूक से चलाए, वही कारतूस अगर आप बंदूक से चलाए तो अपनी पूरी शक्ति के साथ प्रकट होता है। इसी तरह मेहनत रूपी कारतूस अगर आप अपने हाथों से चलाएंगे तो वो अपनी पूरी शक्ति के साथ कभी प्रकट नहीं होगा। लेकिन वही मेहनत रूपी कारतूस अगर आप गुरु की समझदारी रूपी बंदूक से चलाएंगे तो आपको वो जरूर कामयाब बना दिए। यह है दोस्त, गुरु के बारे में अगर बताना चाहूँ तो गु और रू, इसी में उसका गूढ़ अर्थ छुपा है। गु मतलब अंधेरा, गु मतलब अंधेरा, रू मतलब उजाला। अंधेरे से उजाले की ओर जो लेके जाता है उसे कहता है गुरु। और मैं बहुत ही ब्लिसफुल और बहुत ही अच्छा महसूस करता हूं कि Deepak Jagrut जी जैसे गुरु मेरे पास है।